उसमें से सिर्फ 9 सीट बंगॉल में हो रही है और आकरी चरन के 9 सीटों में बंगॉल में 6 में पूरे की पूरे हिंसा जनक फूलिंग हो रही है उसके उपर मीडिया से भी बहुत खबर आ रही है हमारे कैंडिडेट्स के उपर अटाक और खुले आम टीमसी के कार्यकरता ने वोटर को पूलिंग बूत के अंदर जाने से इंकार करने वाले शडियंत्र आप देखने को आज मिल रहे है मीडिया के दौरा हम इस इन सब से आपती मान रहे हैं वोटर को फ्री एंड फैर पॉलिंग करने में उदर वातावरन टीमसी के कारण गड़बट सा लग रहे है हमारे मांग ये है कि वोटर को टीमसी दमकी देने वाले जो कारिकरम हो रही है उदर उसको एलेक्शन कमिशन संग्यान में लेना चाहिए और ये भी हमारे मांग है कि आज से लेकर के क्यूंकि हमें डर है कि बंगाल की मुक्यमंतरी साहिबा ने जो पहले से दमकी देते आ रहे हैं इन चिंच का बदला लेने के विशय जो वो बार बार बोल रहे हैं और उनके कहने में टीमसी के करेकरता कुर्याम बाहर आ इसलिए हमें डर है कि आज पोलिंग खतम होने के बाद से टीमसी का नरसंगहार उदर शुरू होगा क्या इसलिए हम मानते हैं कि सेंटरल आम्ड पोलीस फोर्स उदर रहें फूरे मॉडल कोर्ड अफ कॉंडक्ट जब तक कतम ना हो हमारे मांग ये बात है और दूसरा ये भी है कि अब से लेकर के छे बजे तक चुनाव आज शाम कतम होने तक उदर शांती का माहूल बरकरार रखने के लिए सेंटरल पोलीस फोर्स ने आक्टिव रहना चाहिए हम अभी observation सिर्फ बोड़ रहे हैं शायद बेंगौल के यूनिट बारतिय जनता पार्टी के उदर के आज का साड़े चार बजे या तीन बजे साड़े तीन बजे मिलने वाले हैं मगर केंदर पार्टी से हमारे टिपनी हम देरे पास पर देट बेंगौल का अब एक इंजी के करिंग जो कारी करता है वापे केंदर वल्ट जो है उससे जगडा कर रहे हैं था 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 था